I've been zoning, I've been zoning.
Hey hello guys, तो कैसे हो सब लोग। तो गाइस आज के वीडियो में हम लोग गाइस जो NEW THOMPSON का स्किन आया है वो निकालने वाले हैं एंड गाइस उसका रिव्यू देने वाले हैं कि आप लोगों को वो थॉम्पसन का स्किन लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। वैसे गाइस ये जो थॉम्पसन का स्किन है ये पहला स्किन है गाइस थॉम्पसन का, तो हम लोग निकालते हैं एंड आप लोगों को गाइस दिखाते हैं कितने डायमंड के अंदर मेरा निकालता है, ठीक है। एंड उसी के साथ साथ मैं बताऊंगा क्या ये वेक्टर गन का टक्कर दे सकता है या फिर नहीं गाइस, ठीक है। सो वीडियो को गाइस पूरा एंड तक देखो। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पर प्रेस कर दो। हम लोग ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक्स का वीडियोज लाते रहते हैं। एंड गाइस इस वीडियो का लाइक एम रख रहे हैं 38 के लाइक, उम्मीद है आप लोग 38,000 लाइक एम कंप्लीट कर दोगे। एंड इस बार गाइस हम लोग कालू एडम का नहीं लेंगे, इस बार गाइस हम लोग कला को लेकर निकालेंगे गाइस, ठीक है। तो दो स्पिन हम लोग यहाँ पे 10-10 करके मार चुके हैं, अभी तक नहीं निकला, देख सकते हो 24 आवर्स करके ही निकल रहा है। तो ये लास्ट स्पिन और यहाँ पे गाइस निकल चुका है गाइस, देख सकते हो थॉम्पसन का स्किन निकल गया, बट कॉन्ग्रेचुलेसन नहीं दिया भाई, मेरे को बहुत बुरा लगा दिल से, सच में बता रहा हूँ। अगर मैं ठीक से नहीं देखता तो मेरा यहाँ पे कट जाता गाइस, बट मेरे को मिल गया गाइस करीबन 1200 डायमंड के अंदर गाइस, ठीक है। एंड गाइस अभी मैं इनका रिव्यू करके बताऊंगा कि ये कैसा है। वैसे इसका जो एबिलिटी है वो है guys double range, single reload speed and इसका जो माइनस पॉइंट है वो है गाइस मैगजीन, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। एंड मैगजीन उतना मैटर नहीं करता गाइस थॉम्पसन के अंदर, क्योंकि 42 MO होता है थॉम्पसन में, नॉर्मल थॉम्पसन में 42 MO होता है। एंड देखो मैगजीन माइनस है, इसका मतलब यहाँ पे 40 MO है। 40 MO के अंदर एक बंदे तो आप इजीली फिनिश कर दोगे, एक क्या गाइस 2-3 बंदे इजीली फिनिश कर दो, क्योंकि 40 MO बहुत ज़्यादा होता है। एंड यहाँ पे सामने मेरा दोस्त है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे इतना दूर खड़ा है फिर भी इतना अच्छा हेडशॉट लग रहा है। किस लिए लग रहा है गाइस? क्योंकि इस पे डबल रेंज है गाइस। डबल रेंज होने के कारण इस पे ज़्यादा ड्रैग हो रहा है, मतलब ज़्यादा ड्रैग तो नहीं गाइस, मैंने तो आपको पहले ही बोला था अगर रेंज किसी में है ना ज़्यादा तो उस पर अच्छा खासा ड्रैग शॉट लग जाता है गाइस, ओके। तो यहाँ पे गाइस मैंने एक गेम प्ले रिकॉर्ड किया है, आप लोग देखो गाइस एग्जैक्टली कैसा चल रहा है ये थॉम्पसन गाइस, ओके। एंड पूरा थॉम्पसन का गेम प्ले है, ये है फर्स्ट राउंड। यहाँ पे मैंने एक बंदे को डाउन कर दिया एंड गाइस ये जो लास्ट बंदा था ये बहुत ज़्यादा पका रहा था, तो गाइस मैंने यहाँ पे कट कर दिया।
गाइस।
अभी हम लोग गाइस जाते हैं डायरेक्ट सेकंड राउंड पे। एंड यहाँ पे गाइस मेरे को थॉम्पसन मिल चुका है एंड मेरे को डैमेज भी दे दिया काफ़ी ज़्यादा। तो अभी देखते हैं गाइस ये थॉम्पसन का कमाल, ओके, क्योंकि इस पर डबल रेंज है एंड रीलोड स्पीड प्लस है तो कुछ तो बनता है गाइज, ओके। सो देखते हैं अभी यहाँ पे बंदा है गाइज, इसको मारने की पूरा ट्राई करते हैं। ओ भाई साहब पूरा रेड नंबर्स गाइज, पूरा रेड नंबर हो गया इसका। एंड ये सेकंड बंदा, इसको भी हेडशॉट, मतलब कतई खतरनाक गाइस, कतई खतरनाक। काफ़ी दूर था बंदा फिर भी अच्छा खासा हेडशॉट एंड ड्रैग शॉट लग गया, क्योंकि इस पर रेंज है।
रेंज के मतलब बहुत ज़्यादा एडवांटेज होता है गाइस। मतलब रेंज का मतलब ये होता है, अगर आपका गन का डैमेज 25 है, शॉर्ट रेंज पे 25 दे रहा है, मतलब थोड़ा सा मिड रेंज पे, तो रेंज होगा अगर डबल तो वो लॉन्ग रेंज पे भी वही डैमेज देगा, मतलब 25 का 25 ही देगा। एंड उसी के साथ साथ सेकंड बेनिफिट ये है, आपका ड्रैग शॉट इतना ईजी लगेगा ना गाइस, सीरियसली बता रहा हूँ, क्योंकि बहुत जल्दी हेडशॉट लग जाएगा रेंज होने के कारण। एंड इसका जो डिसएडवांटेज है वो गाइस कुछ भी नहीं है, क्योंकि मैगजीन माइनस कोई बड़ी बात नहीं है गाइस। मतलब एक तरह से देखा जाए तो ये जो थॉमसन है मतलब अच्छा है, बहुत ही अच्छा है। अगर आपका लक पॉइंट ज़्यादा है, अगर आपका लक पॉइंट ज़्यादा है तो ही आप स्पिन करो। एंड कोई सा भी बंदा अगर बोलेगा कि हाँ भाई मेरे को ये ट्रिक यूज़ करो तो एक स्पिन में मिल जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता गाइस। ये लक पॉइंट पे डिपेंड करता है। मतलब अगर आपका लकी स्टार ज़्यादा है तो आप अगर कम स्पिन करोगे तो ईजिली निकल जाएगा गाइस। जैसे मेरा लक पॉइंट नहीं था इसीलिए मेरा 3-4 बार कट गया गाइस।
ओके।
उसी के साथ साथ वेक्टर वाले से भी ये थॉमसन आपको बचा सकता है, क्योंकि इस पर रेंज ज़्यादा है। तो आप अगर थोड़ा सा भी लॉन्ग रेंज से मारोगे ना तो वेक्टर वाले को आप मार सकते हो, बट क्लोज रेंज पे नहीं जाना आपको, आपको थोड़ा लॉन्ग रेंज से फाइट लेना है ताकि आप इजीली ड्रैग शॉट भी मार पाओ एंड उसी के साथ साथ वेक्टर वाले का रेंज ना आए आप तक, ठीक है। क्योंकि इसका जो रेंज है वो वेक्टर वाले से बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा, मतलब आप जितना सोच रहे हो उससे भी ज़्यादा है, ठीक है। तो आप इजीली मार सकते हो वेक्टर वाले को थॉमसन लेके, ओके।
एंड।
थोड़ा सा लॉन्ग रेंज आपका ड्रैग शॉट बहुत इजीली लगेगा गाइस, ओके। तो अगर आपके पास डायमंड है ज़्यादा एंड आपके पास लक पॉइंट भी है ज़्यादा तो आप स्पिन मारो। अगर आपके पास लक पॉइंट कम है, डायमंड ज़्यादा है तो स्पिन मत करो, क्योंकि गाइस आपका बहुत गंदा कट सकता है यहाँ पे गाइस, ओके। जैसे मेरा कटा गाइस, ठीक है, आपका भी कट सकता है। एंड यहाँ पे बोया हो गया। एंड गाइस कितने सारे हेडशॉट मारे अभी आप लोग कमेंट करके बता दो जल्दी जल्दी guys, okay. And next tips and tricks vector के ऊपर लाऊं के ना लाऊं, ये भी कमेंट करके बताना। इसी बहाने मेरे को पता चल जाएगा कि कौन कौन लास्ट तक वीडियो देखता है मेरा गाइस, ठीक है। देखो मेरा 9 किल हो चुका है एंड 9 में से गाइस देखो कितना हेडशॉट मारा, अभी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। अभी मैं जाता हूँ गाइस प्रोफाइल पे एंड आप लोगों को दिखा देता हूँ गाइस। उम्मीद आप लोगों को गेम प्ले तो पसंद आया ही होगा, मोबाइल प्लेयर हो गाइस, ठीक है, तो प्लीज़ सपोर्ट कर देना गाइस। देख सकते हो 7 हेडशॉट मारा मैंने। तो गाइस मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए बाय गाइस।